नमाकस दोस्तु खजूर की बागवानी चेनल में आपका स्वागत है अब आपको पता था रिसान वायू पहले मैंने वीडियो बनाया था पके ए р प्बनाया निकालना है क्या फायदा और निकालने प्जूर निकालने पड़ता है जिससे क्या है पूरा कोई भी लेवर हमारी इसको आराम से काम कर सके काम करने मतलब इसमें जो परागट क्रिया होती न तो पॉलीनेशन है फूट बंच को सपोर्ट करना है जब हमारे इसमें इस पयत या फूल निकलते हैं उस टाइम काटा हमको प्रॉब्लम करता है हम इसमें काम नहीं कर सकते हैं तो अभी इनका सीजन चल रहा है इनका सीजन नॉम्बर डिसमबर तक काटे कंपलीट हो जाना चाहिए इस तरीके से यह काटे हैं इनको निकाल देना पूल चाहिए जिससे कोई भी इस पर आराम से काम कर सकता है और जब इसका फूल या इस पहता आते हैं उस टाइम पर क्या है इसमें जो पॉलिनेशन के टाइम पर कोई दिक्क्रन नहीं आती है जब फुरूस सेट हो जाता है कि काटों में टकरा तकरा टकरा एक फूरूट तो वह तोल्न खराब होता है उसका फाइदा होता है कई भी किसी तरीक अराम से काम कर सकती और किसी स्पीजारारे से काटे निकालना चाहिए उसके पुरूम्ट इसमें पिछली साल लगी हुई है इनको भी अब देना चाहिए अभी देखिए विर्कुल पास में कितने सपाई से काटे काटे जा रहे हैं आप जूम करके दिखाएं लोगों को इनको पुराना बुच्छा भी काट दो इनको सपाई करना चाहिए तो यह महीना बहुत ही किसान वाई के लिए यह कि इनकाले आपको यह आपको बीजियों में यह पुराने उस्पें पिछली साल वाले यह मेट जूल प्लांट है यह वच्छी इनको निकाल के अलग लग देन चाहिए तो इस तरीके से काटे किसान वाईयों निकालें जिससे आपका फूर्ट खराबनी होगा और जो भी इसमें लेवर बगेरा काम करती है उसका कुसी प्रगार का नुकसाम ने होता है तो इसलिए हमारा वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को सब्क्राइब करें औ और गंटी वीदर में